दोस्तों अगर आप एक नए यूट्यूबर हो और आप अपनी यूट्यूब वीडियो के लिए एक अच्छा सा माइक सर्च कर रहे हो तो आज की इस वीडियो में मेरे पास छह ऐसे कमाल के माइक हैं जो आपके काम आ सकते हैं। तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट वॉच करना है, क्योंकि दोस्तों जो नया एक यूट्यूबर होता है वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होता है माइक को लेके, कौन सा माइक यूज करे कौन सा माइक ना यूज। आज की इस वीडियो में मेरे पास छः ऐसे माइक है जो बेसिक से लेकर एडवांस तक सारे माइक मेरे पास आज रखे हैं। आप देख सकते हो ये सारे माइक, इनमें पाँच तो वायरलेस माइक है और एक वायर वाला माइक है। तो सारे इन छः के छः माइक पे हम आज बात करेंगे। तो आज के बाद आपका जो कन्फ्यूजन होता है माइक को लेकर, वो आज आपका कन्फ्यूजन यहाँ पे खत्म होने वाला है। तो इसलिए वीडियो को पहले पूरा कंप्लीट वॉच कर लेना। तो आइए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यही कहूँगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना और इसी के साथ बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तो चलिए दोस्तों आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे एक बेसिक माइक से, और एक बेसिक माइक जो होता है ये है बोया का एम वन माइक। आप में से हर कोई इस माइक को जानता होगा अगर आप एक यूट्यूबर हो। दोस्तों ये जो माइक है बोया एम वन माइक, जब कोई भी यूट्यूबर अपनी जर्नी स्टार्ट करता है तो इसी माइक से हर कोई स्टार्ट करता है। एक तो ये माइक दोस्तों बहुत ही चीप है और इसका जो साउंड है वो काफ़ी बेस्ट होता है। इस माइक की मैं बात करूँ तो दोस्तों इस माइक को भी मैं पर्सनली काफ़ी सालों से यूज़ कर रहा हूँ और, और ये माइक मैंने आज से लगभग तीन से चार साल पहले ख़रीदा था और अभी तक ये माइक वर्किंग है। इतना अच्छा दोस्तों ये माइक है, ये अभी तक ख़राब नहीं हुआ। हालांकि थोड़ा पुराना हो गया लेकिन अभी भी ये ठीक ठाक तरीके से काम करता है। आप में से अगर आप मेरी वीडियो देखते होगे तो काफ़ी सारी वीडियो मैंने इस माइक से की है और इस माइक को लेकर लोगों ने कमेंट भी किया गया कि ये माइक कौन सा है। तो ये है दोस्तों माइक जिससे मैं पहले अपनी वीडियो बनाता था, बोया एम वन माइक। अब दोस्तों अगर इस माइक की बात करें, इस माइक में जो दिक्कत है, एक तो ये वायर वाला माइक है, अगर आप इसको खोलते हो तो काफ़ी लंबी इसकी वायर है। हल्का सा यहाँ पर दोस्तों क्या दिक्कत होती है, एक तो इसकी जो वायर है वो ख़राब हो जाती है, बाकी इसमें कोई दिक्कत ऐसी नहीं है। अगर आप एक नए यूट्यूबर हो, आपने जस्ट अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया है, तो मैं आपको हाईली यही माइक रिकमेंड करूँगा, क्योंकि दोस्तों इसका साउंड बहुत ही ज़्यादा यूनिक और अल्टीमेट साउंड है। आज के जितने भी वायरलेस माइक आते हैं इस रेंज में, इसकी प्राइस लगभग हज़ार रुपये के आसपास उस टाइम थी, आज तो लगभग आठ या नौ सौ के बीच आपको ये माइक मिल जाएगा। लेकिन आज के जितने भी वायरलेस माइक है फ़ोन के, उनके कंपैरिजन में इसका जो साउंड है दोस्तों वो आज भी ऊपर है। आप इसको कंपेयर करना, आपको इसका साउंड ऊपर ही मिलेगा। तो दोस्तों अगर आपको ये ओरिजिनल माइक कहीं मिलता है बोया एम वन, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा, आप इस माइक को परचेज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये माइक आपके फ़ोन प्लस कैमरा दोनों डिवाइस में चलता है, तो आप इस माइक को यूज कर सकते हो। इसका एक तो दोस्तों बजट काफ़ी कम है, सस्ता माइक है, हर कोई इसको परचेज़ कर सकता है और इसका साउंड काफ़ी अच्छा है। साउंड तो मैं आपको अभी नहीं सुना पाऊँगा क्योंकि दोस्तों छः माइक है, छः बार मुझे माइक चेंज करना पड़ेगा, तो ये थोड़ा सा अलग हो जाएगा। लेकिन इस पर मैं पहले कुछ वीडियो कर चुका हूँ, आप लिंक देख लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ऊपर आई बटन में भी दे दूंगा, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप एक बिल्कुल नए यूट्यूबर हो तो मैं आपको यही माइक रिकमेंड करूँगा, आप इसको यूज कर सकते हो अगर आपको ये ओरिजिनल मिलता है, क्योंकि दोस्तों आज मार्केट में बोया की काफ़ी सारी कॉपीज़ आ रही है। इनकेस अगर आपको कहीं मिलता है तो आप इस माइक को परचेज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा माइक आपके लिए रह सकता है। आइए दोस्तों मूव करते हैं अपने दूसरे माइक की ओर। ये है दोस्तों हमारा सेकंड माइक Grenaro की तरफ से, आप देख सकते हो।
इस माइक की अनबॉक्सिंग आपको चैनल पे मिल जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों Grenaro का ये माइक आता है, ये वायरलेस माइक है। इसको आप सिर्फ अपने फ़ोन में यूज कर सकते हो। अगर आप कैमरे के लिए परचेस कर रहे हो तो कैमरे में माइक नहीं चलता, इसको आप सिर्फ अपने फ़ोन में यूज कर सकते हो। वही दोस्तों अगर मैं बोया से इसका कंपैरिजन करूं तो कंपैरिजन ज़्यादा बनता नहीं है, लेकिन इसका जो प्राइस है वो काफ़ी हाई है। बोया आपको हज़ार रुपये के अप्रोक्स मिल जाता है। अगर इसकी बात करूँ तो अभी फ़िलहाल मेरे पास एक टू कॉलर माइक के साथ है, इसका प्राइस मुझे लगभग तीन हज़ार के आसपास पड़ा। अगर मैं साउंड क्वालिटी कंपेयर करूं बोया और Grenaro की तो बोया यहाँ पर काफ़ी अच्छा साउंड यहाँ पर इसके मुकाबले आपको देने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक बार माइक दिखाता हूँ। ये है Grenaro का माइक और ये वायरलेस माइक है। इसकी यही खूबी है, ये वायरलेस है, इसमें आपको वायर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये माइक आप देख सकते हो, माइक का कुछ इस तरीके से सेट आता है। आप इसको सिंगल कॉलर माइक के साथ भी ले सकते हो, डबल के साथ भी ले सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर इन दोनों का हम कंपैरिजन करें तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगा बोया का माइक, क्योंकि एक तो प्राइस कम है और दूसरा उसका जो साउंड है वो Grenaro से काफ़ी अच्छा साउंड है। अगर आपको इसका ओरिजिनल साउंड सुनना है Grenaro का तो इस पर मैंने वीडियो बना रखी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हो। और उसके बाद मुझे कमेंट में ज़रूर बताना दोनों में से किसका साउंड आपको कितना बेटर लगा और इसके साउंड में आपको क्या कमी लगी। आइए मूव करते हैं अपने तीसरे माइक की ओर। तो तीसरा माइक है हमारे पास बोया का वायरलेस माइक we one. ये आप देख सकते हो, ये है बोया का वी वन वायरलेस माइक। ये आपका बिना वायर का आता है और इसको आप अपने फ़ोन के साथ यूज कर सकते हो। कैमरे के लिए यहाँ पर ये नहीं है, सिर्फ इसको फ़ोन में यूज कर सकते हो। इसका अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो यहाँ पर ये माइक आपको मिल जाता है Grenaro की रेंज में लगभग तीन हज़ार के आसपास आपको ये माइक मिल जाता है। इसकी कुछ फीचर्स की बात करें तो सबसे पहला ये फीचर है वायरलेस माइक है। दूसरा यहाँ पर आपको टाइप सी चार्जिंग पोर्ट इसके साथ मिलता है। और तीसरा दोस्तों आप इस माइक को एक बार चार्ज करते हो तो नौ घंटे तक आप इसको कंटिन्यूसली यूज कर सकते हो। इसी के साथ कंपनी यहाँ पे क्लेम करती है कि 50 मीटर की जो रेंज है वहाँ तक आप इसको रिकॉर्ड कर सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो इसका 50 मीटर है वो आप 20 मीटर मान के चलो, क्योंकि 20 मीटर की जो रेंज है वहीं तक ये अच्छा साउंड कैप्चर करता है। इसकी साउंड की बात करूँ तो साउंड पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, आप चेकआउट कर सकते हो। लेकिन दोस्तों इसका जो साउंड है वो काफ़ी अच्छा साउंड है। जो Grenaro का माइक है उससे ऊपर इसका यहाँ पर साउंड है, काफ़ी अच्छा साउंड ये भी रिकॉर्ड करता है। ये दोस्तों आप एंड्रॉयड प्लस आईओएस दोनों में आप इसको यूज कर सकते हो। अगर आपको ये माइक परचेस करना है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो गाइज़ यहाँ पर हमने तीन माइक ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं। उन तीनों में पहला बोया का था, दूसरा Grenaro था, तीसरा बोया का वायरलेस माइक था। चौथा माइक दोस्तों यहाँ पर हमारे पास है डिजिटेक का प्रोफेशनल वायरलेस माइक। ये आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा डिब्बा इसका आपको मिलता है। इस माइक की बात करूं दोस्तों, ये एक वायरलेस माइक है। इसको आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल, आईफोन और कैमरे में यूज कर सकते हो। इसकी प्राइस की बात करें दोस्तों तो ये माइक आपको पड़ता है साढ़े चार हज़ार के अप्रोक्स। और जब मैंने परचेज़ किया था तो मैंने लगभग साढ़े चार हज़ार के अप्रोक्स ही परचेज़ किया था, लेकिन इसका प्राइस घटता बढ़ता रहता है, वो आप चेकआउट कर सकते हो।
अगर दोस्तों आप एक अच्छा वायरलेस माइक सर्च कर रहे हो अपने डीएसएलआर कैमरे के लिए तो मैं आपको यही माइक रिकमेंड करूंगा, क्योंकि दोस्तों इसका जो साउंड है मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इसका बैटरी बैकअप भी काफ़ी अच्छा है, साउंड भी काफ़ी अच्छा है। मैं अपनी प्रीवियस वीडियो में इसमें काफ़ी मैंने वीडियो बना रखी है, आप देख के चेकआउट कर सकते हो। इसकी अनबॉक्सिंग देखनी है उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। अगर मैं आपको माइक दिखाऊँ तो दोस्तों इस डिब्बे के अंदर आपको मिलता है एक ऐसा बढ़िया सा केस, और यहाँ पर मैं अगर आपको इसके माइक दिखाऊँ तो दो माइक और एक सिंगल रिसीवर के साथ ये आता है, और इसी के साथ आपको कुछ यहाँ पर इसकी एसेसरीज मिलती है जो मैं आपको पहले दिखा चुका हूँ प्रीवियस वीडियो में। तो ये है दोस्तों डिजिटेक का माइक, देख सकते हो आप, हुक करने के लिए आता है, और इसका बैटरी बैकअप और साउंड काफ़ी अच्छा मुझे लगा। अगर आप एक ठीक ठाक बजट में अपना एक वायरलेस माइक देख रहे हो कैमरे के लिए तो आप इसको परचेस कर सकते हो। बात करते हैं दोस्तों अपने अगले माइक की। तो अगला माइक हमारे पास है रॉड का वायरलेस गो सेकंड माइक। अभी जो आप साउंड सुन रहे हो ये रॉड से ही रिकॉर्ड हो रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने आगे इसको स्टैंड पर लगा रखा है, तो ये रॉड की माइक की साउंड है। इस पर भी मैंने पहले से एक वीडियो बना रखी है, आप वो देख सकते हो, इस पर मैंने अनबॉक्सिंग दिखा रखी है। इस माइक की प्राइस की मैं बात करूँ दोस्तों, मोस्टली सबको इसका प्राइस पता होता है, तीस हज़ार के अप्रोक्स आपको ये माइक पड़ता है टू कॉलर माइक के साथ। लेकिन दोस्तों ये माइक में जो बिगिनर्स होते हैं उनको नहीं रिकमेंड करूंगा, आपको एक बेसिक सा माइक परचेस करना है, क्योंकि इसका जो बजट है वो काफ़ी हाई है, हर कोई इसको नहीं परचेस करता है। और ये माइक सिर्फ दोस्तों आपके डीएसएलआर के लिए है, और जो नया एक यूट्यूबर होता है वो अपनी जर्नी फ़ोन से शुरू करता है, तो ये माइक मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। हालांकि मेरे पास ये था इसलिए मैंने आपको ये दिखाया। इस पर मैंने पहले वीडियो बना रखी है। आप अगर आपको ये परचेस करना है, आपका बजट है, अगर आप रोड के साथ जाना चाहते हो तो आप इसको भी परचेस कर सकते हो। तो यहाँ पर पांच माइक मैंने आपको दिखाए। अब बात करते हैं छठे माइक की। छठा है दोस्तों यहाँ पर डिजिटेक की तरफ से। हालांकि वो माइक मुझे अभी मिल नहीं रहा, पता नहीं मैंने कहाँ रख दिया, लेकिन जो डिजिटेक का माइक है स्क्रीन पर आप देख सकते हो। ये माइक दोस्तों आईओएस के लिए, जो आईफोन यूजर है उनके लिए, उसका साउंड भी काफ़ी ठीक ठाक है। और उसका अगर मैं कंपेरिजन करूँ साउंड, तो ये जो बोया का we one mic होता है वायरलेस, इसके मुकाबले उसका जो साउंड है वो हल्का सा मैं उसको थोड़ा सा इससे नीचे रखूँगा, लेकिन उसका भी साउंड काफ़ी अच्छा है। ये नहीं कहूँगा कि बेकार है, लेकिन ठीक ठाक साउंड है। अगर आप एक बिगिनर्स हो तो आपके लिए वो माइक भी अच्छा रह सकता है। मैं यहाँ पर आपको उसकी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और ऊपर आई बटन में भी उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो गाइज़ ये थे वो छः माइक जो मैंने आपको इस वीडियो में दिखाए। छः के छः बारे में मैंने आपको बताया। अब आपको कौन सा अच्छा लगा आपको कमेंट करना है, और आपके लिए कौन सा बेटर रहेगा ये आपको खुद इस वीडियो को देखने के बाद सर्च करना है, कौन सा माइक आपके लिए बेटर रह सकता है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप एक बिगिनर हो तो फिर से वही कहूँगा, बोया का एम वन माइक परचेस कर सकते हो, या फिर अगर आपको एक वायरलेस माइक चाहिए तो आप बोया का we one mic purchase कर सकते हो। इसका प्राइस तीन हज़ार के आसपास आपको ये माइक मिल जाएगा। बाकी दोस्तों काफ़ी एडवांस माइक थे, इसमें हमारे पास डिजिटेक का था, रोड का था, इनका प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई होता है और एक बिगिनर को मैं ये माइक रिकमेंड नहीं करूँगा। यहाँ पर मैं सिर्फ दो माइक आपको कहूँगा, एक ये बोया एम वन और एक ये बोया we one, क्योंकि इनका जो साउंड है वो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। आप इन दोनों माइक के साथ जा सकते हो। इनके जो रिजल्ट है दोस्तों वो काफ़ी हाई है और प्राइस भी काफ़ी अच्छा है। तो इस वीडियो को मैं यही एंड करता हूँ। I hope आपको एक कंपैरिजन अच्छा लगा, तो आपको कमेंट में बताना है। अगर अभी भी माइक को लेके कोई डाउट है तो नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं वहाँ पर हमेशा की तरह आपको रिप्लाई कर दूंगा।